लक्ष्मी, मैं देख रही हूँ तुमने डबल फॉटिफाइड नमक नहीं खरीदा है? क्या हुआ? क्या तुम अब इस नमक का इस्तमाल नहीं करना चाहती? क्या बताओं पूजा? कुछ दिन पहले हमारे घर में महमान आए थे और मैंने नीमबू पानी बनाया पर सारा नीमबू पानी भूरे रंग का हो गया और ग्लास में नीचे कुछ कंड भी रह गया नीमबू पानी बनाने में नई चीज ये डबल फॉटिफाइड नमक ही थी ज पहले मुझे लगा कि वो खाना खराब हो गया है, पर अब लगता है कि वो भी इस double fortified नमक की वज़े से ही हुआ. अब मैं इस double fortified नमक का इस्दमाल नहीं करूँ, मुझे ये नमक ठीक नहीं लगता. अरे double fortified नमक में आयन होने की वज़े से कभी-कभी खाने का रंग बदल जाता है, आयन हवा या नमी की वज़े से रंग को बदल देता है, पर इसका मतलब ये नहीं कि खाना खराब हो गया है या नमक में मिलावट है, इसका मतलब तो ये है कि आपके खाने में आयन मौजूद है, जो आपके स्वास्त के लिए अच्छा है, ये अनीमिया से बचाता है, क्योंकि आयन के कण भारी होते हैं, इसलिए कई बार पानी में मिलाने से नमक नीचे की सतय पर रह जाता है, इसका मतलब ये नहीं कि वो पानी में ठीक से नहीं घुल रहा, तुम्हारी बेटी को अ आयन की आवशक्ता भी नहीं है, मेरी बेटी के अलावा किसी को अनीमिया भी नहीं है, मुझे अपनी बेटी की सहत के लिए कुछ और ही सोचना होगा, आयन की आवशक्ता हर एक को रोजाना होती है, खास तोर पर महिलाओं को, बढ़ते बच्चों को और किशोरों को, आपक नमक से हमें दैनिक आवशक्ता का सिर्फ एक तिहाई आयन मिलता है और क्योंकि हम हर दिन नमक थोड़ा सा ही खाते हैं हमें इससे आयन सीमित मात्रा में मिलता रहता है इसलिए आपको अधिक आयन के मिलने या सेवन की चिंता नहीं करनी चाहिए ओ अच्छा मुझे पता नहीं था पर ये जो अजीब रंग हो जाते हैं उसका क्या करो और ये महंगा भी है मैं तो तुम्हारी बातों से संतोष नहीं हूँ खाने का रंग जरूरी है या आपकी सेहत हल्दी से भी तो खाने का रंग बदलता है पर हम स्वाद और सेहत के लिए उसका प्रयोग करते हैं ना डबल फॉटिफाइट नमक से हमें कभी कोई तकलीफ नहीं हुई ये मान लो कि आपकी स्वास्त के लिए ये एक छोटा सा निवेश है जो आगे चल कर आपको फायदा ही देगा तुम सही कह रही हो पुजा मैं अपने परिवार को भी समझाओ रही सेहत सबसे मूल्यवान है